Hello friends, आप जैसे कि थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे आज मैं आपको इस वीडियो में क्या बताने वाला हूँ। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि jio और BP की petrol pump dealership किस तरह से लेनी है। jio यानी रिलायंस की और BP यानी ब्रिटिश पेट्रोलियम कंपनी की। तो मैं इन दोनों का नाम साथ में क्यों ले रहा हूँ फ्रेंड्स, क्यों? क्योंकि रिलायंस jio ने और BP ने जो है साथ में अपना टाई अप कर लिया है। दोनों कंपनी मिलके इंडिया के अंदर नए नए petrol pump बनाने का प्लान कर रही है। तो इसके पीछे रीज़न क्या है? तो देखिए, BP जो कंपनी है ये बाहर की कंपनी है, डायरेक्टली आके इंडिया में अपना जो है कि प्लान नहीं ओपन कर सकती, इसीलिए वो जो है किसी प्राइवेट कंपनी से जुड़ के उनको अपना प्लान बनाना होगा। तो उसी तरह से जैसे आप फोटोज़ देख पा रहे हो, जैसे आप वीडियोस में देख पा रहे हो कि जो दोनों कंपनी साथ में मिलके बना रही, petrol pump बन रहे हैं दोनों के। तो ये कंपनी ने जो है jio के साथ टाई अप किया है और वो जो अभी नया petrol pump अपना बनाने का प्लान कर रहे हैं, यानी jio एंड BP कंपनी के petrol pump बन रहे हैं। तो ये बहुत अच्छा और सुनहरा मौका है। इसका जो है आवेदन राइट now चल रहा है, अभी आप ऑनलाइन जाके आवेदन कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उस लिंक के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको डायरेक्टली फॉर्म ओपन हो जाएगा, वहाँ पर आप पूरा Registration कर सकते हैं। फॉर्म के अंदर क्या है, किस तरह से है, यह सारी जानकारी मैं आपको दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूंगा कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, हमें क्या करना होगा, कंपनी के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दूंगा दोस्तों। तो इस वीडियो को जो है अंत तक देखें ताकि बात आपको पूरी समझ में आए। और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसे क्लिक कर लें ताकि फ्यूचर्स में आने वाले वीडियोज़ को आप सबसे पहले देख सको। तो फ्रेंड्स, जैसे कि jio एक जो है कि काफ़ी नामचीन कंपनी है, रिलायंस के बारे में हम सब जानते हैं, उसके बारे में मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। ब्रिटिश के बारे में बताना ज़रूरी है क्योंकि वो जो है एक बाहर की कंपनी लेकिन बहुत बड़ी कंपनी है। 21 से ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर उसके जो है कि आउटलेट अवेलेबल है और उसी के अलावा 17,000 से ज़्यादा petrol pump उसके ऑल ओवर कंट्री में अवेलेबल है। और अभी इसने जो है इंडिया में अपना जो है कि टाई अप किया है jio के साथ। तो इसके अंदर रिलायंस का जो है रिलायंस का जो शेयर है वो 51% होगा और 49% जो है BP का शेयर, BP का शेयर होगा, यानी ब्रिटिश पेट्रोलियम का शेयर होगा। तो ये 51 और 49 शेयर के अंदर ये एक साथ में काम करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको जो है दो बड़ी कंपनी के साथ जुड़ के एक अपना petrol pump बनाने का मौका मिल रहा है, ये बहुत अच्छा और बहुत सुनहरा मौका है। इनका टैगलाइन है कि make your land a landmark. आपका जो ज़मीन है, जो आपकी लोकेशन है हाईवे पे, जो आपका ज़मीन है उसको आप जो है लैंडमार्क बना दीजिए, अपने लैंड को लैंडमार्क बना दीजिए। ये इन्होंने टैगलाइन रखा है। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, पहला जो लिंक रहेगा वहाँ पर मैंने लिखा है फॉर्म Registration, उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली फॉर्म ओपन होगा। दूसरे लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट लॉन्च होगी जहाँ पर आप डिटेल पढ़ सकते हैं। तो आपको बताएं सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा jio और BP का फ्रेंचाइजी लेने के लिए। तो आप जो है सबसे पहले इंडियन सिटीज़न होने चाहिए, आपकी उम्र जो है 21 से 55 साल के बीच में होनी चाहिए, और आप अगर क्वालिफिकेशन, आप अगर विलेज में हैं तो दसवीं से बारहवीं तक का चलेगा, लेकिन अगर सिटी या नेशनल हाईवे पे आपको ओपन करना है तो आप जो है कि ग्रेजुएट होना चाहिए। और आपको जो है ज़्यादातर जो प्रेफरेंस जो है रोड के ऊपर लैंड होना चाहिए, हाईवे या नेशनल स्टेट हाईवे या नेशनल हाईवे पे जो है ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जा रहा है। लेकिन कंपनी चाहती एक से दो साल के अंदर पाँच से साढ़े पाँच हज़ार petrol pump बनाना चाहती है मिलके, तो आपको जो है बहुत अच्छा मौका दिया जा रहा है। और उसके अलावा आपके पास ज़मीन के सारे कंप्लीट डॉक्यूमेंट होने चाहिए, लीगल प्रॉपर डॉक्यूमेंट होने चाहिए। लेकिन देखिए दोस्तों, वीडियो के शुरुआत में ही मैं आपको बता देता हूँ कि ये प्राइवेट कंपनी है, गवर्नमेंट कंपनी नहीं है, तो इसके अंदर इन्वेस्टमेंट जो है थोड़ा ज़्यादा होगा। तो अगर आप जो है ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं तो आप जो है कि इसके अंदर ओपन करिए। आप ज़्यादा इन्वेस्टमेंट रहेगा तो लेकिन मुनाफा भी इसके अंदर ज़्यादा होगा दोस्तों। तो अगर हम बात करें ज़मीन की, तो अगर आप सिटी रूरल में अर्बन ओपन करते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 800 स्क्वायर फीट ज़मीन की, 800 स्क्वायर मीटर ज़मीन की ज़रूरत होगी, स्क्वायर फीट नहीं स्क्वायर मीटर। और आप अगर हाईवे, स्टेट हाईवे या नेशनल हाईवे पे ओपन करते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 1500 से 1200, 1500 से 2000 स्क्वायर मीटर ज़मीन की ज़रूरत होगी। तो डिपेंड करता है आप कौन से लोकेशन पे बना रहे हैं, क्योंकि इन पूरे लोकेशन के ऊपर जो है आपका पूरा petrol pump आएगा, डीजल का वो सारी चीज़ें आएगी। और सबसे पहले जो ज़मीन है आपकी, वो ज़मीन जो है ग्रीन बेल्ट में आनी नहीं चाहिए, कमर्शियल लैंड होना चाहिए। अगर एग्रीकल्चर है तो उसे आपको कमर्शियल में कन्वर्ट करना होगा। आपके ज़मीन के ऊपर से या नीचे से ऊपर कोई तार वायर नहीं जाना चाहिए, नीचे से कोई पाइप वगैरह नहीं जाना चाहिए, क्योंकि नीचे जो है डीजल पेट्रोल की टाकी बनती है, तो इस वजह से कुछ होना नहीं चाहिए। उसके अलावा अगर बात करें फ्रंटेज की, तो आप अगर इसकी फ्रेंचाइजी dealership लेना चाहते हैं तो आपका फ्रंटेज जो है कम से कम 30 मीटर होना चाहिए, 30 फीट होना चाहिए। अगर 30 फीट का फ्रंट है तो ही आप जो है कि इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, इसकी फ्रेंचाइजी ले सकते हैं। अब उसके अलावा आपको जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, तो आपके पर्सनल सारे डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, PAN card, Aadhaar card, voter ID, आपका एड्रेस प्रूफ लगेगा, बैंक डॉक्यूमेंट लगेंगे, mobile number, email ID, property का कंप्लीट डॉक्यूमेंट होना चाहिए विद एड्रेस और टाइटल। अगर आप ज़मीन लीज़ पर ले रहे हैं तो चलेगा, लेकिन आपको लीज एग्रीमेंट लगेगा और कम से कम 20 से 30 साल के लिए लीज़ पे लेना होगा। साथ ही साथ आपको जो है एनओसी लगेगा। अगर आप किसी से ज़मीन ले रहे हैं तो आपको एनओसी लगेगा और काफ़ी सारे डिपार्टमेंट से जो है एनओसी लगता है, जिसके बारे में आपको कंपनी इन्फॉर्मेशन देगी। उसी के अलावा अगर आप जो है कि ज़मीन परचेस किए हो तो आपके पास जो है सेल डीड होना चाहिए, नॉन एग्रीकल्चर और नॉन ग्रीन बेल्ट लैंड होना चाहिए आपका, जैसे मैंने आपको बता दिया एग्रीकल्चर रहेगा तो उसे आपको कन्वर्ट करना होगा। अब यहाँ पर बात आती है इन्वेस्टमेंट कितना रहेगा, तो इन्वेस्टमेंट जो है ज़्यादा होगा फ्रेंड्स, अप्रॉक्सीमेटली 1 करोड़ से 3 करोड़ का इसके अंदर इन्वेस्टमेंट हो सकता है। अब 1 करोड़ से 3 करोड़ अगर ग्रामीण में है तो आपका जो है 70-80 तो लगेगा ही लगेगा, कम से कम बता रहा हूँ मैं, इन्वेस्टमेंट लगेगा ही। लेकिन अगर बात करें टोटल हाईवे वगैरह पे तो कम से कम 2 से 3 करोड़ आपको इन्वेस्टमेंट करना ही होगा। कम से कम इन्वेस्टमेंट 1 करोड़ है और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट 3 करोड़ है। अब ये लोकेशन वाइज डिपेंड करता है आप कौन से लोकेशन पे स्टार्ट कर रहे हो।
फ्रेंड्स देखिए, ये गवर्नमेंट कंपनी नहीं है, प्राइवेट कंपनी है, इस वजह से जो इसका जो इन्वेस्टमेंट जो है ज़्यादा होगा। मैं आपको काफ़ी सारे आपने वीडियोस ज़रूर देखे होंगे यूट्यूब पे जहाँ पर आपको 20 लाख, 25 लाख, 15 लाख इन्वेस्टमेंट बता रहे, लेकिन वो जो है कि सरासर फेक इन्वेस्टमेंट है। ये ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट है। आप चाहते हो तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है मैंने वो भी डिस्क्रिप्शन में डाला है, उसके ऊपर जाके आप जो है कि वेबसाइट के ऊपर भी स्टडीज़ कर सकते हैं। जो मैंने डिस्क्रिप्शन में Registration वाली लिंक डाली है, वो Registration वाली लिंक मैंने इसीलिए डाली कि ताकि आपको डायरेक्टली उस पेज पे जाए, आपको जो है सर्च ना करना पड़े कि कहाँ पर रजिस्टर्ड करना है। तो उसी के अलावा आप जो है डायरेक्टली जाके उसके ऊपर रजिस्टर्ड कर सकते हैं, उसके ऊपर आप स्टडीज़ कर सकते हैं। वहाँ पर आपको साफ-साफ दिखेगा कितना इन्वेस्टमेंट है, 1 से 3 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है फ्रेंड्स। मैंने इसीलिए वीडियो के शुरुआत में ही बता दिया था कि इसके अंदर इन्वेस्टमेंट जो है ज़्यादा होगा। अब बात करें हम अप्लाई कैसे कर सकते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। और न्यूज़पेपर में जो एड्स वगैरह आ ही रहे हैं, और आजकल तो यूट्यूब पे भी इसके ऐड काफ़ी आ रहे हैं। जैसे मैं ये वीडियो नहीं बनाता था, लेकिन यूट्यूब पे मैंने इसके ऐड देखा, उसके बारे में फिर वापस स्टडीज़ किया तो बताया जा रहा है कि अब ये और ज़्यादा petrol pump बनाना चाहते हैं, कंपनी के एडवर्टाइजमेंट भी निकले हैं, इसीलिए मैंने जो है इसके फ्रेंचाइजी की वीडियो बनाई है। और मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर और ऊपर आई बटन में एक लिंक भी दिया है, उस लिंक के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो उस लिंक के वीडियो के अंदर आप वीडियो देख सकते हो। उस वीडियो के अंदर जो है मैंने पूरा बताया है प्रोसेस कि इसके लिए रजिस्टर्ड किस तरह से करना है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर मिल जाएगी फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है दोस्तों। अगर पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें। हो सकता है आप इसके अंदर इंटरेस्टेड ना हो, लेकिन आपके फैमिली या फ्रेंड्स में से कोई इंटरेस्टेड हो friends. Thank you very much for.